गरीब और बेघर जरूरतमंद परिवारों को आश्रय प्रदान करने के लिए आयोजित आयोजन में सावनेर और कलमेश्वर तालुका के 160 बेघर लोगों को प्रमाण पत्र बांटे गए। सावनेर पंचायत समिति में तालुका में सड़सठ बेघर लाभार्थियों और कलमेश्वर में तिरानवे लाभार्थियों को सभी के लिए आवास महाआवास अभियान 2022 के तहत प्लॉट प्रमाण पत्र वितरित किए गए।
इस अवसर पर जिला परिषद उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे, भूतपूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, उपविभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे, तहसीलदार प्रताप वाघमारे, सचिन यादव, समूह विकास अधिकारी दीपक गरुड़, जिला परिषद सदस्य प्रकाश खापरे, पंचायत समिति सदस्य गोविंद ठाकरे, राहुल तिवारी मौजूद थे। इस अवसर पर बोलते हुए मंत्री सुनील केदार ने कहा, प्रताप वाघमारे तहसीलदार सावनेर और दीपक गरुड़ गट विकास अधिकारी सावनेर पंचायत समिति की नियोजित नीति के कारण सरकार की विभिन्न योजनाएं आम लोगों तक पहुंच रही है। यह दुख की बात है कि अब भी गरीबों की समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा है। जिला परिषद सदस्यों, पंचायत समिति सदस्यों, सरपंच आदि के साथ जनप्रतिनिधियों को उनकी समस्याओं के समाधान के लिए पहल करनी चाहिए। मंत्री सुनील केदार ने अपने संबोधन में कहा, हम सरकार के निर्णय के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना, महाआवास योजना, घरकुल योजना आदि विविध योजनाओं के तहत सभी लोगों को भूखंड उपलब्ध कराएंगे, ऐसा विश्वास व्यक्त किया। वहीं सावनेर निर्वाचन क्षेत्र में 3512 भूखंड प्रकरणों का निराकरण प्रशासनिक अधिकारियों के सहयोग से किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पंचायत समिति मामले की समीक्षा के बैठक करेगी। उन्होंने गरीबों से संजय गांधी निराधार योजना, श्रवण योजना, राशन कार्ड योजना और घरकुल योजना का लाभ उठाने की अपील भी की है। उन्होंने कहा कि सरपंच व उपसरपंच इस कार्य में सहयोग करें। nagpur जिले में मतदाता सूची के संशोधन कार्यक्रम में सावनेर तहसील नंबर एक है। उन्होंने कहा कि खेतों के पगडंडी रास्तों की बहुत समस्याएं हैं, इसीलिए विशेष योजना तैयार कर सरकार द्वारा मंजूर किया जाएगा। उन्होंने उम्मीद जताई कि ओलावृष्टि और बारिश से प्रभावित किसानों को जल्द ही मुआवजा दिया जाएगा। इस आयोजन में सावनेर तहसील में सड़सठ बेघर लाभार्थियों और कलमेश्वर तहसील में तिरानवे बेघर लाभार्थियों को गणमान्यों द्वारा भूखंड के प्रमाण पत्र दिए गए। कार्यक्रम का प्रस्ताविक गट विकास अधिकारी दीपक गरुड़ ने किया। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले।